हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज हम आपके भारतीय राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित महत्वपूर्ण साठ क्वेश्चन करेंगे, जो कि आपके आने वाले किसी भी एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगा। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपका पहला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब से हुआ था? तो एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। और यह किस राज्य में स्थित है? तो यह आपका उत्तराखंड राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि टाइगर मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो कैलाश सांखला को कहा जाता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत कब से हुआ था? तो वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे के बीच हुआ था। और कहाँ से हुआ था? तो झारखंड के सिंहभूमि जिले से आरंभ हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि कछुआ परियोजना की शुरुआत कब से हुआ है? तो वर्ष 1975 से हुआ है। और कहाँ से हुआ है? तो उड़ीसा के भीतरकनिका अभ्यारण्य से हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि गेंडा परियोजना की शुरुआत कब से हुआ है? तो वर्ष उन्नीस सौ सतासी से हुआ है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? तो नीलगिरी है। और कब बना था? तो उन्नीस सौ छियासी में बना था। अगला क्वेश्चन है कि गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। डॉल्फिन ऑफ इंडिया उपनाम से किसे जाना जाता है? तो रविंद्र कुमार सिन्हा को जाना जाता है। बर्डमैन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? तो सलीम अली को जाना जाता है। रायमोना राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो असम राज्य में स्थित है। विश्व बाघ दिवस कब मनाया जाता है? तो उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो नागार्जुन सागर है और यह आपका आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। इसके आगे देखिए, इसके आगे अगर आपसे बात की जाए कि सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है तो पेंच है। और किस राज्य में स्थित है? तो मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। देखिए, इसके आगे आपका अगला पॉइंट दे रहा है कि कांजीरंगा जो आपके असम राज्य में स्थित है, यह आपका विश्व में सर्वाधिक बाघ घनत्व वाला राष्ट्रीय पार्क है और कांजीरंगा आपका एक सिंह गेंडे के लिए भी प्रसिद्ध है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला पॉइंट दे रहा है कि विश्व का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो नामदफा है। और यह किस राज्य में स्थित है? तो अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु किसे घोषित किया गया है? तो हाथी को किया गया है। और कब किया गया था? तो 22 अक्टूबर 2010 को किया गया था। हाथी दिवस कब मनाया जाता है? तो 12 अगस्त को मनाया जाता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो जम्मू कश्मीर में स्थित है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान आपके उत्तर प्रदेश में स्थित है। कौन सा अभ्यारण्य जंगली हाथी के लिए प्रसिद्ध है? तो पेरियार राष्ट्रीय उद्यान। और यह किस राज्य में स्थित है? तो यह आपके केरल राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन दे रहा है कि राजाजी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड में स्थित है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो आपके राजस्थान राज्य के भरतपुर जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि वन विहार राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो भोपाल में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि गिर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात राज्य में स्थित है। और यह किस लिए प्रसिद्ध है? तो यह आपका एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है।
इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका दे रहा है कि कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान की बात की जाए तो यह आपका एक सिंह गेंडे के लिए प्रसिद्ध है और यह आपका असम राज्य में स्थित है। इसके आगे आपका दे, देखिए दे रहा है कि केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो यह आपका साइबेरियन सारस के लिए प्रसिद्ध है और यह आपका राजस्थान राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि दांचीग्राम वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि सरिस्का पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो राजस्थान राज्य में स्थित है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि विश्व का एकमात्र तैरता राष्ट्रीय उद्यान कीबुल लामजाओ कहाँ स्थित है? तो मणिपुर में स्थित है। नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात में स्थित है। बांदीपुर national park आपके कर्नाटक में स्थित है। बुक्सा टाइगर रिजर्व आपके पश्चिम बंगाल में स्थित है। पेंच national park आपके मध्य प्रदेश में स्थित है और यह आपका सबसे छोटा राष्ट्रीय पार्क है। अगला क्वेश्चन है कि पेरियार गेम अभ्यारण्य प्रसिद्ध है तो जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है और यह आपका केरल राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में स्थित है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो असम में स्थित है। नंदा देवी जीवमंडल किस राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड में स्थित है। मानस पशु विहार आपके असम राज्य में स्थित है। किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर्स स्थित है? तो उत्तराखंड राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि गिर वन शेरों के लिए प्रसिद्ध है, यह किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि नामदफा वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। डम्फा वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो मिजोरम में स्थित है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है, एशियाई हाथी का है और यह कहाँ पर स्थित है? तो यह आपका उत्तराखंड राज्य में स्थित है। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक राज्य में स्थित है। सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो हरियाणा राज्य में स्थित है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक में स्थित है। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो केरल में स्थित है। अगला क्वेश्चन दे रहा है कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो मध्य प्रदेश में स्थित है। बांदीपुर आपका कर्नाटक में स्थित है। रोहला आपका हिमाचल प्रदेश में स्थित है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान आपके मध्य प्रदेश के मांडला जिला में स्थित है। अगला आपका दे रहा है कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान आपके मध्य प्रदेश के उमरिया जिला में स्थित है। माधव राष्ट्रीय उद्यान आपके मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिला में स्थित है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका दे रहा है कि इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि रणथंभौर वन प्राणी अभ्यारण्य किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये आपके बब्बर शेर के लिए प्रसिद्ध है। और किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन दे रहा है कि सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो उड़ीसा राज्य में स्थित है। इसके आगे आपका दे रहा है कि गौतम बुद्ध अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो बिहार में स्थित है। और बिहार में एक आपका वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान है, तो ये भी आप याद रखिएगा, ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला आपका क्वेश्चन दे रहा है कि हाथी किस राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है? तो नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है और नागरहोल आपका कर्नाटक राज्य में स्थित है।
इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ स्थित है? तो पोर्ट ब्लेयर में स्थित है। नेशनल वुड फसिल पार्क कहाँ स्थित है? तो जैसलमेर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो मंडला में स्थित है। मंडला आपका जिला है मध्य प्रदेश का, वहीं पर स्थित है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि कौन सा सागरीय राष्ट्रीय उद्यान है? तो मन्नार की खाड़ी है। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश का शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क किसके लिए प्रसिद्ध है? तो बाघ एवं हाथी के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है कि मूंगे की चट्टानों के संरक्षण के लिए भारत सरकार ने किसे समुद्री पार्क घोषित किया है? तो कच्छ की खाड़ी को किया है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में जंगली गधे कहाँ पाए जाते हैं? तो कच्छ के रण में पाए जाते हैं। और आज का लास्ट क्वेश्चन दे रहा है कि पचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो ये आपका मध्य प्रदेश में स्थित है। और पचमढ़ी को ही आपका सतपुड़ा की रानी कहा जाता है। और पचमढ़ी मध्य प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन है, तो ये भी आप याद रखिएगा। तो आज हमने आपके भारतीय राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित महत्वपूर्ण 60 प्लस क्वेश्चन लगाए, जो कि आपके आने वाले किसी भी एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए।